हेलो प्यारे बच्चों नमस्कार मैं हूँ अनंत गौड और जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये लेसन नंबर सिख्स है सेवन्थ क्लास का सिविक्स के अंदर और इसको हमने इससे पहली वीडियो में थोड़ा सा रीड कर लिया था अब हम इसको थोड़ा सा आगे रीड करते ह हैं तो चलिए देखते हैं इस लेसन का नाम आप सभी को पता ही होगा अंडरस्टेंडिंग मीडिया है और इसके अंदर हमने ये देखा था कि जो जितने भी हमारे मीडिया के संसादन है जैसे कि मानलो रेडियो गया टेलिविजिन हो गया या इंटरनेट हो गया या निउस पर और इंटरनेट सभी के लिए हम मीडिया शब्द का यूज करते हैं अब हम यहां पर हमने यहां पर यह भी देखा था कि जो है मीडिया मीडिया की डेफिनेशन भी देखी थी जो मीडिया की डेफिनेशन थी वह यहां से लेकर यहां तक थी ठीक है इसके बाद दूसरा क मास मीडिया की बात करेंगे, कि उसके अंदर क्या दिया गया है? कि मास मीडिया के अंदर ये बताया है कि ये देखिए मास मीडिया बता रहा है जो टेली विजन रेडियो और निउस्पेपर की साहिता से आज हम अपनी इन्फोर्मेशन लाखों लोगों तक पहुचा सकते हैं और ये वर्लिक लावल पर कंट्री लावल पर हम किसी भी इन्फोर्मेशन को असानी से पा सकते हैं तो उसको मास मीडिया के नाम से जाना जाता है फिर हम यहां पर बात करें इससे उपर जो दिर्ख है उपर यहां पर जो mass media की definition दी गई थी तो हम यहां पर हम देखें यह है media की definition ठीक है media what is media फिर हमने इससे पहले यह भी देखा था इससे पहले कि जो newspaper है और magazine यह print media का बाग माने जाते हैं और television और radio की बात करें इसको electronic media के रुप में देखा जाता है अब इससे उपर हम यहां पर देखें money और media के बारे में हमने पड़ा था ठीक है media और money का भी आपस में काफी connection माना जाता है और main sources है media के पास पैसा कमाने के लिए वह है big business house याने की बड़े वेपारिक गनानों से उनका link माना जाता है इससे ही उनको पैसा मिलता है इसके अलावा एक और चीज़ इसके अंदर बताएगी थी वो थी advertisement ठीक है advertisement आती है ना हम tv में देखते हैं कई तरह की advertisement आती है उससे भी media को या उससे भी tv चैनल वालों को या news वालों को कोई भी जो channel हो गया उसको पैसा मिलता है हम tv देखते हैं तो उसके बीच में काफी बार advertisement आती है हर तरह की advertisement आती है हमारे जितने भी आगरमाले अभी नेता है या actor है actress है ठीक है वो सभी सभी कुछ ना कुछ प्रोड़क्ट की advertisement करते दिखते हैं या यहां कि तक की हमारे जो players है या game में ठीक है जो game के player है जैसे जैसे महिंदर सिंग दोनी हो गया ठीक है तो वो भी एक player है वो भी किसी ना किसी चीज़ की advertisement करते रहते हैं तो हम इसको tv पर देखते हैं अब इससे आगे हमने क्या read किया है इसके आगे हम read करेंगे media and democracy अब हम यहां पर आते हैं यहां इसमें क्या बता रहते हैं कि media और democracy को परजातंतर भी कहते हैं और लोग तंतर भी कहते हैं तो लोग तंतर में media का एक सबसे important role माना जाता है क्योंकि जो media के द्वारा ही लोग यह जान पाते हैं या जो नागरिक है देश के किसी देश के नागरिक है media के द्वारा यह जान सकते हैं कि उनकी government कैसे काम कर रही है या क्या क्या काम कर रही है ठीक है तो इसके अंदर यह इसमें बता रहा है इसके अलावा इसमें ये भी बताया गया है कि media में दिखाएगी चीजों के अधार पर हम अगर government कोई ऐसा कारे करती है जो हमारे खिलाफ है तो हम उसके विरुद हम बोल भी सकते हैं या उसका विरुद भी कर सकते हैं तो जैसे कि हम अपने ministers को letter भी लिख सकते कि भी आपने ये कारे क्यों किया जो कि हमारे विरुद था या हम public protest भी देखते हैं और इसके अलावा signature campaign इसके अंदर signature करकर के government को बताया जाता कि हम आ वो दुबा से सोचती है कि जो हमने program काम किया है कारे करिंब किया है वो सही है या गलत है तो इसके निचे हम ये भी देखते हैं कि तो media के बात के अधार पर हम कोई action लेते हैं तो तब ही हम एक्षिन ले सकते हैं जब हमें उसके बारे में सही जानकारी हो ठीक है तो सही जानकारी यानकि बैलेंस रिपोर्ट होने चाहिए हमें उसके बारे में इन्फोर्मेशन होने चाहिए कि वो बात बिल्कु सही होने चाहिए अब हम आगे दिखते हैं इसमें क्या दे रखा है यहाँ पर दो एक्जामपल के माद्यम से बैलेंस रिपोर्ट के बारे में समझाया जाएगा तो इसमें दो तरह के यहां पर दिखा रहा है प्यारी बच्चो न्यूस पेपर दिखा रहा है यह तो एक तो है News of India Report और India Daily Reports यह दो तरह के न्यूस पेपर की कटिंग यह पर दिखा रहा है आप देखते भी होगे ठीक है इस तरह से कटिंग मिलती है अब इसके जैसे हमारे आते हैं ना कि दैनिक जागरन दैनिक बाशकर या और भी तरह के आते हैं तो अलग अलग रिपोर्ट मिलती है तो इसमें क्या दिया गया है इसमें बताये गया है कि ग्रूर्मेंट ने एक स्टैप उठाया था कि जो शेहर के बीच में जितने भी कार ख नधर ट्राइंब न जो कारनों के मालिक थे और मजदूर है उन्होंने इसका विरोध किया को बंद कर दिया अब इसमें क्या दिया गया है की इसमें क्रैक डाउन ओन पोलिटिंग फैक्ट्री इसमें बताए गया है की गोर्मेंट ने सारी जो पर्दुष्शन पहलाने वाली फैक्टरी से उसको बंद कर दिया था, जिसके कारण लोगों ने जाम कर दिया था, जो फैक्टरी के मालिक थे और वरकर्स से उन्होंने रोड को जाम कर दिया था, जिससे काफी लोगों को मुसीबत का सामना करना पड़ा था, और इस निवपोर्ट से हमें यह पता चलत ठीक है अब दूसरी अगर हम रिपोर्ट देखें तो उसके अंदर हमें यह पता चलता है कि जब फैक्टरी को बंद कर दिया गया है तो उसका जो असर है उसका जो असर है उनके वो जो फैक्टरी में काम करने वाले लाक वाजारों जो वरकर्स है वो रातो रात बेरोजगार ह गया है तो उनके गर का प्रभीवार का कैसे खरचा चलेगा और गॉअन्मेंट ने जो भी इस हम किये गये हैं तो वो भी को ले गे थे तो वह भी गॉअन ने लाइसेंस प्रवाइड किये थे तभी तो उन्होंने बनाए थी तो इस रिपोर्ट से ये लगता है कि जो गवर्मेंट ने जो फैक्टरीज को बन किया है वो गलत है तो अब हम देखते हैं इसके अंदर क्या इसके अधार पर अगर हम बात करें कि एक हम न्यूज पेपर को प पड़ना पड़ेगा जब हम दोनो इसके बारे मैं नोलेज अच्छी तरह से हो पाएगी और इस तरह से दोनो नियूज को हम देखें तो जब हम दोनो नियूज को पढ़ेंगे तभी हमें बैलेंस रिपोर्ट मिल पाएगे अब बैलेंस रिपोर्ट होता क्या है तो सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे यहाँ पर देखे पाएंगे, स्कृन के ओपर यह बैलेस रिपोर्ट की डेफिनेशन यहाँ पर दी गई है, बैलेस रिपोर्ट, अब बैलेस रिपोर्ट होता क्या है, जब किसी घटना पर या किसी स्टॉरी पर, हम उसके हर पक्ष के ऊपर ध्यान देते हैं उसके नेगिटिव पक्ष पर भी ध्यान देते हैं उसके पोजिटिव पक्ष पर भी ध्यान देते हैं और फिर हम अपनी राय बनाते हैं तो उसको बैलेंस रिपोर्ट का जाता है तो इसमें क्या देर रखा है कि a balance report is one that discuss all points of view of a particular story and then leaves it to readers to make up their mind. अब इसमें क्या देर रखा है कि जो balance report होती है वो किसी particular story पर उसके हर पक्ष की और दियान देखती है और last में जो readers होते हैं जो सुनने वाले हैं या देखने वाले हैं उनको उपर छोड़ देते कि भी वे अब इसके बारे में क्या निर्न है ले सकते हैं इसको balance report उपका जाता सवतंतर नहीं है या independent नहीं है तो वो हमें अच्छी जानकारी नहीं दे सकते हैं तो यहां पर हम देख सकते हैं यह definition दे रखिया है balance report की sorry independent India के independent media के बारे में यहां पर बता रख है अब यहां पर भी हम इसको mark कर लीते हैं यह definition है आप सभी इसको अपनी notebook के अंदर भी लिख सकते हैं या mention कर सकते हैं तो यह जो definition है यह डेफिनिशन है इंडिपेंडेंडेंट मीडिया की ठीक है इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंड कि आपको ये न्यूज के अंदर ये शामिल करना चाहिए, या ये शामिल नहीं करना चाहिए, ठीक है, तो उसको इंडिपेंडेंडेंट मेडिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है, वो अपने आप में सोतंतर है, ठीक है, उसके उपर किसी तरह का कोंट्रोल नहीं है यह नहीं कि उसके ऊपर कोई भी बाउंडेशन नहीं बना सकता है ठीक है और वो जो रिपोर्ट पेश करें उसके ऊपर किसी तरह का दबाउं नहीं होना चाहिए अब हम इससे आगे बात करते हैं इसके अंदर आगे दे रखा है सभी बच्चे दियान से देखेंगे कि कई बार देखा जाता है कि जो हमारी जो मीडिया होती है वो सवतंतर नहीं होती है उसके पीछे क्या कारण है उसके पीछे कई बार कारण माना जाता है कि यहां पर दो तरह की कारण बता रहे हैं कि मीडिया अपने आप में स्वतंतर क्यों नहीं है या वो बैलेंस रिपोर्ट क्यों नहीं दे पाती है उसका एक रिजन तो यह है कि अगर मीडिया पर गोर्मेंट का कंट्रोल होगा तो वो अपनी सही रिपोर्ट नहीं दे पाएगा अगर मालो किसी गोवर्मेंट है, तो वो गोवर्मेंट उसका उपर मीडिया के उपर उसका कंट्रोल है, तो क्या मीडिया वाले गोवर्मेंट के खिलाब बोल पाएंगे, तो वो नहीं बोल पाएंगे. अब यहां पर एक और डेफिनिशन दे रखिया है, सभी बच्चे दियान से देख लेंगे, ठीक है, यह सेंसर्शिप के बारे में दे रखा है, यह इसमें बता रखा है, कि when the government prevent the either or news items or scenes from a movie or lyrics of a song,